नमस्कार दोस्तों आज हम आये हैं कासिकुर एक भुष भरने वाला पंखा लेने आये थे आर्ड दमाश्कार। स्वास करके वो बुक कर लिया था और सिंगल ही पीस इनके पास बचाता फिर भी नों ने इतनी दूर से हम लोग आये तब भी नोंने हमारा सम्मान रखका और बढ़िया डील हमारे अवसाद की अब यहां आया तो मुझे पता लगा कि इनके पास को अगेंसी भी है तो मैंने स अब करेंके इंप्लिमेंट इनके पास हैं दूसरी चीज इनके पास मैशियों की डिलर्शिफ है और शक्तिमान से 21 ही माना जाता है रोटर बेटर मैशियों का थोड़ा महंगत होता है बट इसकी लाइफ ज़्यादा है अलागि मैं भी शक्तिमान यूज कर रहा हूं गर्ट कि सुना मैंने अभी तक यही है जो यूज कर रहे हैं और जो और भी लोग है कि इसके ब्लेड की क्वालिटी और हर चीज की बहुत ज्यादा डिफरेंस है अब दिखाता हूं आपको इसकी जो मोटाई है सक्तिमान का जो अरिजिनल ब्लेड आता है वो इससे थोड़ा पतला ही होता है यह लगबग 8 mm का ब्लेड है मोटा ही होती सक्तिमान का आता है पांच साड़े पांच इससे जादा मोटा नहीं आता तो अच्छी क्वालिटी है बढ़िया चीज है ट्राइब करूंगा मैं भी कि नेक्स टाइम जो भी रूटर बेटर ल बहुत हैवी पिन है इतनी मोटा ही यहां पर इसके हैड पर दी वी ब्लेड भी बहुत सांदार है डबल पट्टे है साइड में यहां पर और मैं सिर्फ वो चीज बता रहा हूं आपको जो एक किसान अपने लिए चाहता है यानि जो मैं चाहता हूं और इसका फ्लेंच नो किंच बड़े आते हैं चोड़ाई में तो नहीं कह सकता बट लंबाई में आते हैं तो वह आल लेडी जो सक्तिमान का चैंपियन स्रीज है उसके बराबर ही इसकी गहराई बनती है और सुनने में सब्सक्राइब जो चीज आती है वो यह आती है कि इसका जो फ्यूल कमजेस्टन है अधर रूटर बेटर से लगबग आदे से एक लीटर सेम टेक्टर पर लेके आता है क्योंकि यह चलता बहुत हलका है यह ऐसा सुनने में आया है बाकी अब जो यूज कर रहे है वो कमेंट में बताना कि क्या चीज है क्या इस्तिती है यह इनका सोरूम है किसान फटिलर एजेंसी कुबोटा का सोरूम है यहीं से हम लेने आये हैं लगबगन 80-90 किलोमेटर दोर हम आये हैं ठीक है जी जो भी आपको वीडियो सही लगे अच्छी लगे सब्स्राइब करना और क्या इंपलीमेंट है मैं आपको आके और दिखा देता हूं अफी इंपलीमेंट है नगे बास कि यहूं बुने की मसीन है गन्ना बुने की मसीन है और डिस्पलाव भी है सारी चीज़े हैं काफी चीज़े हैं और यह जो आजकल चल रहा है सिंपल विदी में गन्ना गन्ने में चुताई करने के लिए ठीक है दोस्तो वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब करना सेयर करना धन्यवाद नमस्क्राइब